Hello everyone, welcome you all at Lokesh sir unlimited study zone. तो अभ्यास प्रश्न पत्र 2022-23 के लिए जो माध्यमिक शिक्षा मंडल भोपाल ने इशू किए हैं, यहाँ पर उनका सोल्यूशन प्रारंभ होने जा रहा है। एक एक करके हम सारे क्वेश्चनों का हल करवाएँगे। ये पहला सेट ए है, विषय गणित का कक्षा बारह का, सभी को पता है, स्कीम वही है, अस्सी मार्क्स का क्वेश्चन है, तीन घंटे दिए जाएँगे। निर्देशों का पहले अच्छे से पढ़ लीजिएगा। एग्जाम में आपको जा करके करीब 20 मिनट का समय मिलेगा। पेपर मिलने के पहले वहाँ पर आपको कॉपी में ओएमआर शीट वगैरह फिल करनी पड़ेगी, पूरी जानकारी भरनी पड़ेगी, उसके बाद ही आपको पेपर दिया जाएगा। पेपर को रीडिंग करने के लिए भी आपको 10 मिनट का वक्त मिल सकता है। उस समय में आप केवल पेपर को रीड करिएगा और आपको कुछ कॉपी में लिखना नहीं है। उसके बाद जो समय मिलेगा वहाँ पर तीन घंटे आपको अपनी कॉपी में लिखना पड़ेगा। तो चलिए आइए स्टार्ट करते हैं। यहाँ से SAMPLEPAPER की सीरीज शुरू होती है। board ने हमारे लिए चार पेपर SAMPLEPAPER भेजे हैं। पिछले बार तो प्रश्न पत्र मिलता था, आ, मतलब प्रश्न बैंक मिलता था, इस बार पर हम लोग को इस तरीके को question paper भेजे हैं। तो आइए इन चारों पेपरों को अच्छे से करते हैं। उम्मीद करते हैं कि इन पेपर से बहुत कुछ आना चाहिए एग्जाम में। चलिए पहला क्वेश्चन देखते हैं। माना समुच्चय एन, ध्यान से देखिए, एन मतलब natural number to natural number, मतलब पहला सेट भी नेचुरल नंबर है, नेचुरल नंबर यानी प्राकृत संख्या, दूसरा भी है, और कह रहा है कि आर जो रिलेशन है a comma b, a equal to b minus two है ना, मतलब जो ए है वो बी से छोटा है, ए जो है बी से छोटा है तो और बी छः से बड़ा है, बी छः से बड़ा है, तो बताइए कौन सा सही होगा। अब सबसे पहले देखिए बात जो है बी छः से बड़ा है, तो यहाँ पे देखिए ये चार है, कैंसिल हो गया, हो नहीं सकता है, है ना। यहाँ पर छः से बड़ा है तो ये भी हो सकता है, ये भी हो सकता है, ये भी हो सकता है, क्योंकि यहाँ पर बी सात है, यहाँ पर आठ है और यहाँ पे तीन है। देखिए कंडीशन क्या कही जा रही है कि ए का मान जो बी से दो कम है, तो जो उपलब्ध ऑप्शन है देखिए ए का मान बी से कम दो कम है, सी वाला है, क्योंकि आठ से दो कम कितना होता है, छः होता है, तो पहचान हो गई भाई साहब, पहला क्वेश्चन हो गया, वन मार्क्स आपको यहाँ पे मिल गए। चलिए दूसरा क्वेश्चन चलते हैं कि आर एक एक्स में प्रतिबंध R, A comma B belongs to R, B comma C belongs to R, A comma C belongs to R को कर सब संतुष्ट करने वाला संबंध कौन सा होगा। तो ये बहुत ही सिंपल परिभाषा से क्वेश्चन पूछ लिया, कौन सा संबंध है, संक्रामक संबंध है ना, जो संतुष्ट करे A comma B belongs to R, B comma C belongs to R, C comma A belongs to R, ऐसा संबंध जो होता है संक्रामक संबंध होता है। चलिए अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। हाँ अगला प्रश्न तो सीधे हल करने वाला है, ज़्यादा बिल्कुल दिक्कत नहीं होनी चाहिए। Sine inverse pi by three minus sine inverse, तो आपको पता है साइन इनवर्स माइनस में होता है, माइनस बाहर निकल के आ जाता है, तो माइनस क्या कर देगा, इसको प्लस कर देगा। तो मैं कहूँगा sine inverse pi by three है और माइनस माइनस हो गया कितना प्लस, और sine inverse one by two, one by two कितना होता है पाई बाई सिक्स, यानी कि थर्टी डिग्री, तो थर्टी और सिक्सटी हो गया नाइन्टी, और एक मिनट साइन बैठा हुआ इनवर्स नहीं है, हाँ साइन थर्टी प्लस सिक्सटी कितना हो गया नाइन्टी, साइन नाइन्टी का मान कितना होता है वन, तो करेक्ट आंसर इसका कितना आएगा वन। चलिए A I J one cross N, मतलब देखिए अपने पास पंक्ति कितनी है, एक है, और कॉलम कितने हैं? कॉलम यानी स्तंभ एन है तो कैसा आव्यूह होगा ये? पंक्ति आव्यूह होगा। ओके, जिसमें एक पंक्ति होती है उसको हम पंक्ति आव्यूह कहते हैं। चलिए, विषम समित आव्यूह के विकर्ण का प्रत्येक अवयव, कौन सा विकर्ण? हाँ भाई, ये विकर्ण होता है विषम समित आव्यूह, इसके विकर्ण के सभी अवयव क्या हुआ करते हैं? शून्य हुआ करते हैं। तो इसका आंसर क्या होगा? शून्य। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर देखते हैं। अगला कह रहा है कि f of x equal to cos inverse sine x है, तो एफ एक्स का मान कितना होगा? ध्यान से देखिए, इसको क्या कर दीजिए आप, f of cos inverse x है तो cos inverse of sine x को मैं लिख सकता हूँ cos of pi by two minus x. तो कॉस इनवर्स से कॉस क्या हो गया? कैंसिल हो गया, बच गया कितना? Pi by two minus x, pi by two का हो गया जीरो और वन एक्स का कितना हो गया? माइनस वन। तो आंसर कितना हो जाएगा इसका? B option minus one, correct answer इसका माइनस वन। ठीक है, क्लियर है? तो इसका आंसर हो गया माइनस वन इस तरीके से। चलिए आगे देखते हैं, रिक्त स्थानों की पूर्ति करते हैं। Point number, question number two है। देखिए सबसे पहले tan tan of x square plus five का एक्स के सापेक्ष आपको क्या बताना है, यहाँ पे अवकलन बताना है। तो टेन का कितना होता है भाई? सेक स्क्वायर, तो इसका हो जाएगा sec square x square plus five और साथ में एक्स स्क्वायर का कितना हो जाएगा?
स्क्वायर
इंटू टू एक्स, फाइव का जीरो हो जाएगा तो ये भी हो गया। टू इंटू थ्री कोटि में अवयव की संख्या भाई सिक्स होगी, दो गुणे तीन बराबर कितना हो जाएगा? छः, है ना। तो अवयव की संख्या छः हो गई। रैखिक समीकरण इतने का समाकलन गुणांक, तो I F बराबर क्या होता है? ई की पावर पी डी एक्स। तो ई की पावर पी कितना है? Integration of P D x, P यहाँ पे है टेन एक्स और डी एक्स। आपको पता है कि जो टेन एक्स का इंटीग्रेशन होता है वो होता है log sec x, okay, log sec x हुआ करता है, और ई से लॉग क्या हो जाएगा? कैंसिल, तो इसका आंसर कितना बनेगा? सेक एक्स डी एक्स। तो इसका आंसर बन जाएगा आपके पास सेक एक्स डी एक्स।
तो फिर साइन एक्स उसका क्या मतलब
ठीक है, लॉग सेक एक्स इस, नहीं इसका कोई मतलब नहीं, हल नहीं पूछा ना, अगर हल पूछा होता तो अपन इसका यूज करते, मगर केवल आपसे क्या पूछा है? समाकलन गुणांक, इंटीग्रेटिंग फैक्टर, आधा रास्ता पूछा हुआ है, तो I F बस निकालना, कुछ नहीं निकालना। और चलिए <clears throat> देखिए इसको मैं थोड़ा सा बता देता हूँ आपको, रिवाइज करा देता हूँ।
सर एक बार और बताओ।
ये जो इसका फॉर्मेट लगता है एक बार देख लीजिए। अगर आपके पास अवकल समीकरण होता है d by d x plus p y equal to q,
Yes
d by d x plus p y equal to q, ये आपके पास में अवकल समीकरण है, तो इसका इंटीग्रेटिंग फैक्टर जो निकलता है वो निकलता है e to the power integration p d x, e to the power p d x, ये इसका इंटीग्रेटिंग फैक्टर निकला करता है। ओके, अब इसको केवल इतना ही पूछा गया। अब इसके बाद यदि इसका हल पूछा जाए, जो पूछा नहीं गया इस क्वेश्चन में, अगर हल पूछा जाए तो हल होता है y into I F is equal to integration of q I F D x plus का कितना सी, ये इसका हल हुआ करता है। ठीक है ना, तो इसका हल भी नोट कर लीजिए। तो फिलहाल केवल आपसे इसका हल नहीं पूछा गया, केवल इंटीग्रेटिंग फैक्टर यानी कि समाकलन गुणांक पूछा गया है। तो समाकलन गुणांक के लिए, समाकल गुणांक के लिए केवल आपको ये यूज़ करना पड़ेगा।
चलिए अगला देखते हैं, ए व बी लंबवत हो तो ए डॉट बी बराबर कितना होता है? ज़ीरो होता है। अगर लंबवत सदिश होते हैं तो उनका डॉट प्रोडक्ट कितना हुआ करता है? ज़ीरो हुआ करता है। लंबवत सदिश का डॉट प्रोडक्ट जो होता है वो ज़ीरो होता है। अगला, पंक्ति आव्यूह में पंक्ति की संख्या कितनी होती है? एक होती है। कॉलम कितने भी हो सकते हैं मगर पंक्ति केवल एक हुआ करती है। अगर परस ए और बी परस्पर अपवर्जी घटनाएँ हैं, अगर ए व बी परस्पर अपवर्जी घटनाएँ हैं तो पी ए एन बी कितना होगा? P A plus P B. ये नोट कर लीजिए, इंपॉर्टेंट है, P A plus P B, क्योंकि परस्पर अपवर्जी घटनाओं में इन दोनों का जो इंटरसेक्शन यानी कि जो उभयनिष्ठ होता है वो कितना होता है? ज़ीरो हो जाता है। यस, परस्पर अपवर्जी घटनाओं में जो उभयनिष्ठ होता है वो ज़ीरो हो जाता है, तो इसलिए ए यूनियन बी बराबर होता है P A plus P B, क्योंकि दोनों साथ में नहीं होते हैं। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, उपसारणिक, छह का उपसारणिक, तो छह से जाने वाली रो और छह से जाने वाली कॉलम को छोड़ दो। अब इसके बाद गुणा कर दो, इसका जो बच गया क्या होगा इसका उपसारणिक? एक आठ सात दो, तो एक से आठ गया, एक गुणे आठ आठ हो गया, सात दो हो गया कितना चौदह, आठ में से चौदह गया माइनस का छः, तो इसका उपसारणिक जो आएगा वो माइनस छः आएगा।
छः
उपसारणिक बराबर माइनस छः, क्लियर है?
Yes yes sir.
चलिए अगला है इंटीग्रेशन है d x upon x square minus a square. देखिए d x upon x square minus a square upon में है, बताइए क्या आएगा इसका? D x upon x square minus a square का
sir one upon a log mod of x
Option D.
option number
D.
D.
D, बिल्कुल सही, ठीक है ना।
Yes sir.
Log of x plus under root x square minus a square plus c, option number D. D x upon a square minus x square का क्या आएगा? डी एक्स के नीचे a square minus x square बैठा हुआ है, ऑप्शन नंबर बिल्कुल सही, ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है। D x upon x square plus a square one upon a tan inverse x upon a, d x upon x square minus a square one upon two a log x minus a upon log x plus a, x square plus a square का ये बैठा हुआ है question, one up x by two under root x square plus a square plus a square by two log of x plus x square plus a square, और इसके बाद है a square minus x square, इसका है ई, ठीक है ना, a square minus x square x by two under root a square minus x square plus a square by two sine inverse x upon a. इनके प्लस माइनस के चिन्ह थोड़ा कंफ्यूज करते हैं, उनको ध्यान से पढ़ लीजिएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं।
प्रश्न क्रमांक चार, इसका मान आपको बताना है कॉसेक थर्टी टेन फोर्टी फाइव, तो सही मल्टीप्लाई में कर देता हूँ। कॉसेक थर्टी कितना होता है, टू होता है, टेन फोर्टी फाइव कितना होता है one, minus cot forty five होता है वन और कॉस जीरो होता है वन, तो दो वन गुणे दो, दो गुणे एक, दो माइनस एक, आंसर कितना हो जाएगा, वन ही हो जाएगा। तो इसका आंसर है वन, नोट कर लीजिए, इसका आंसर है वन। अगला r equal to three centimetre पर आर में आर के सापेक्ष, भाई आंसर मैंने बटवा दिया टू पाई आर यानी कि छः पाई, ओके इसका आंसर तो छः पाई है। कॉट इनवर्स एक्स का प्रांत लिखिए, कॉट इनवर्स एक्स में आप कहाँ से कहाँ तक दे सकते हो, minus infinity to plus infinity. Cot inverse x में आप minus infinity to plus infinity तक दे सकते हैं, दे सकते हैं कि नहीं दे सकते, है ना। कॉट की वैल्यू आपको हर जगह मिलती है, तो इसका जो प्रांत होगा minus infinity to plus infinity मिल जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, सदिश इतने के अनुदिश मात्रक सदिश आपको बताना है। I cap plus J cap plus K cap के अनुदिश आपको मात्रक सदिश, तो I cap plus J cap plus K cap upon under root A square plus B square plus C square कितना हो जाएगा, रूट थ्री। इसको आप बांट करके one upon root three I cap, one upon root three J cap, one upon root three K cap लिख सकते हैं। दो बिंदु एक दो तीन और दो तीन चार को मिलाने वाली रेखा के दिक अनुपात आपको पता है, दिक अनुपात का फॉर्मूला होता है X two minus X one, Y two minus Y one और Z two minus Z one. इससे आप दिक अनुपात बता सकते हैं। देखिए पहला दो माइनस एक हो जाएगा, यानी कि एक तीन माइनस दो एक हो जाएगा, चार माइनस तीन भी कितना हो जाएगा, एक हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन, दो घटनाओं ई और एफ को क्या कहते हैं, यदि पी ई इंटरसेक्शन एफ बराबर पी इंटू पी एफ, अगर ये वाली कंडीशन सेटिस्फाई होती तो इसको करते हैं अपन परतंत्र घटना। क्या बोलते हैं, परतंत्र घटना, डिपेंडेंट इवेंट। चलिए अगला, cot of tan inverse A plus cot inverse A कितना हो जाएगा, देखिए ये कितना होता है अपने पास में पाई बाई टू होता है, और कॉट के अंदर पाई बाई टू आएगा तो इसका मान कितना हो जाएगा जीरो, क्योंकि कॉट पाई बाई टू होता है जीरो जीरो। बोलो बच्चों क्लियर है सबको यहाँ तक?
एक बार सर छठवा।
छठवां क्वेश्चन, दो घटनाएँ ई और एफ को क्या कहते हैं, अगर P intersection F equal to P into P F. मैंने याद करो आपको पढ़ाई थी परतंत्र घटनाएँ, स्वतंत्र घटना, अच्छा अच्छा मैं शायद परतंत्र बोल गया बेटा, ये स्वतंत्र
सर
यस सर स्वतंत्र हो गया स्वतंत्र
होगा। Yes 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 yes, thank you बेटा, बिल्कुल सही है। यहाँ पर परतंत्र नहीं बेटा, इसको स्वतंत्र करो, स्वतंत्र करो। हमारा बर्थडे हो और इंडिया की टीम मैच जीत जाए, दोनों की ज्वाइंट प्रोबेबिलिटी क्या होगी, हमारे बर्थडे की प्रोबेबिलिटी मल्टीप्लाई बाई इंडिया के मैच जीतने की प्रोबेबिलिटी, क्योंकि हमारे बर्थडे का इंडिया के मैच जीतने से कोई रिलेशन नहीं है। ऐसी घटनाओं को जिनमें जिनमें एक दूसरे का परिणाम प्रभावित ना करे, क्या बोलते हैं उनको, स्वतंत्र घटनाएँ, है ना। चलो एफ एक्स वाई आच्छादक फलन है यदि केवल एफ का परिसर बराबर वाई, बिल्कुल सही बात है। अगर सारे के सारे इधर के बिंदु जो होते हैं वो रेंज में आ जाएँ, सारे के सारे बिंदु क्या हैं, रेंज में आ जाएँ, जिसको मैंने क्लास में पढ़ाया था कि सारे बाराती पापा बन जाएँ, तो इसका मतलब क्या होता है वो पर कौन सा फलन, आच्छादक फलन।
रेंज पापा
कौन सा फलन, आच्छादक फलन। मतलब जो वाई सेट होता है वो पूरा का पूरा क्या बन जाता है, रेंज, रेंज यानी कि परिसर। तो करेक्ट आंसर इसका पहले का सही है। Sine inverse x equal to sine x का होल इनवर्स बिल्कुल गलत है, तो ये बेटा असत्य है। प्रत्येक अवकलनीय फलन सतत होता है, अभी पूछा मेरे से मिश्रा ने, बिल्कुल सही है। प्रत्येक अवकलनीय फलन सतत होता है, मगर प्रत्येक सतत फलन अवकलनीय नहीं होता है।
नहीं
चलिए अगला क्वेश्चन देखिए। अगला क्वेश्चन कहा गया है कि x square y square d x, x square plus x y d y एक समघातीय अवकल समीकरण है। तो इसको अवकल समीकरण के रूप में समझने के लिए पहले इसको आपको d y by d x बनाना पड़ेगा, फिर ये दिखेगा आपको कि ये समघातीय अवकल समीकरण है कि नहीं है। चलो भाई यहाँ चलते हैं। चलिए देखिए तो क्या है, ये अपने पास समीकरण है। तो सबसे पहले आप d y by d x बना लो, तो यहाँ से डी वाई को रोक लो, इधर से डी एक्स बुला लो, इक्वल टू कितना हो जाएगा x square plus y square upon x square plus x y. अब हर टर्म की पावर चेक करो, इसकी पावर कितनी है टू, इसकी पावर कितनी है टू, इसकी पावर कितनी है टू, और इसकी एक और एक टोटल पावर कितनी हो गई टू। तो हर पर की हर टर्म की पावर सेम है, हर पद की जो घात है वो सेम आ रही है। इसका मतलब कैसा समीकरण है ये, ये समघातीय समीकरण है। चलिए अगला क्वेश्चन है, दिए गए वृत्त में खींचे गए सभी आयतों में वर्ग का क्षेत्रफल न्यूनतम होता है। सत्य है भाई, ये देखो इसको आपको रटना ही पड़ेगा, नहीं तो इसके लिए बड़ा बहुत बड़ा मेथड है, है ना, अवकलन का अनुप्रयोग में जो आता है।
रट गया। बिल्कुल याद।
तो इसको याद कर लीजिए कि आप अंदर कुछ भी बनाएँ उसमें।